नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना channel I N D Hindi tech में। दोस्तों, अब तक हम लोग सुनते आ रहे हैं कि बैंक जो है sms alert charge लेती है, जो कि प्रति तीन महीना पर अकाउंट से डेबिट किया जाता है, या फिर प्रति महीना कुछ बैंक ऐसे भी है जो प्रति महीना करके sms alert charge लेती है। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे जानकारी देने वाले हैं जो कि बैंक नहीं बल्कि बिजनेस अकाउंट पर आपको जो है sms alert charge देना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं paytm merchant account के बारे में। paytm merchant account आपने खोल कर रखा है तो आपको sms alert charge प्रति महीना करके पच्चीस रुपया देना पड़ रहा होगा। अभी तक आपके अकाउंट से नहीं डेबिट किया जाता है तो आप ज़्यादा खुश मत होइए, धीरे धीरे करके सभी के अकाउंट पर यह लागू होगा। हम यहाँ पर Paytm business application पर मौजूद है, यहाँ पर हमने अपना अकाउंट को लॉगिन करके रखा है। अब यहाँ होम स्क्रीन पर ही आपको जो है sms वाले आइकन नजर आएंगे सबसे ऊपर में, तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको नोटिफिकेशन सेटिंग नजर आएगा, जहाँ पर आप लोग सबसे पहले देख पाओगे ऑडियो अलर्ट की फैसिलिटी। इसे आप इनेबल कर देते हैं तो पेमेंट जब भी किया जाएगा, जब भी कोई ग्राहक आपके क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट करेगा, यहाँ पर बोलकर आपको बता देगा, जो कि यहाँ पर ग्यारह लैंग्वेज में अवेलेबल है। तो आप इसे इनेबल कर सकते हैं काफ़ी आसानी से। ऐसे करके आप इनेबल करिए और आप यहां पर हिंदी या फिर इंग्लिश को सेलेक्ट कर सकते हैं, जो कि यहां पर डाउनलोड होगा और उसके बाद सेव कर सकते हैं। उसी प्रकार से यहां पर फुल स्क्रीन नोटिफिकेशन की भी ऑप्शंस मिलता है। नीचे में आपको sms alert का ऑप्शंस मिलता है और ईमेल अलर्ट का ऑप्शंस मिलता है। आप लोग अगर sms alert को इनेबल कर देते हैं तो जो भी पेमेंट आएगा तब जो है आपके मोबाइल नंबर पर sms आएगा, इनके तरफ से Paytm की तरफ से sms किया जाएगा कि अभी जो है इतना पेमेंट किया गया है। तो अभी यह sms alert हमारे अकाउंट पर इनेबल है और sms alert के बाद जो है ईमेल अलर्ट भी इनेबल है। तो हम sms alert को डिसेबल करेंगे, जो कि इस प्रकार से डीएक्टिवेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर पुनः एक्टिवेट करने जाएंगे तो तुरंत से एक्टिवेट हो चुका है और यहाँ पर कोई भी चार्जेस के बारे में नहीं बताया गया है। लेकिन कुछ अकाउंट पर एक्टिवेट करने जाओगे वहाँ पर आपसे लिखा जाएगा कि पच्चीस रुपया पर मंथ करके आपके अकाउंट से sms alert charge के रूप में डेबिट किया जाएगा। जी हाँ, एक बार फिर से मैं रिपीट कर दूं, sms alert charge पच्चीस रुपया paytm for business account पर लगती है, जो कि सभी अकाउंट पर फिलहाल नहीं लग रहे हैं, कुछ ही अकाउंट पर लग रहे हैं। आप लोग video के नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आपके अकाउंट पर paytm business account पर sms alert charge लग रहा है या फिर नहीं लग रहा है। जैसा कि अभी आप देख पा रहे हो sms alert को हमने डिसेबल कर दिया है, तो डिसेबल करने के बाद sms alert charge आपसे नहीं किया जाएगा।
अगर आपके paytm wallet में भी sms alert charge लग रही है तो आप उसे भी डिसेबल कर सकते हैं, जिस पर एक डिटेल में पहले ही हम video बना चुके हैं। इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। तो अगर आपके अकाउंट से, आपके paytm for business account से sms alert charge लिया जाता है तो आप उसे डिसेबल कर सकते हो। sms alert को आप काफ़ी आसानी से डिसेबल कर सकते हो। उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को यह video पसंद आया होगा। video पसंद आया तो video को लाइक करिए, शेयर करिए और इसी प्रकार के video प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इस video से जुड़ी कोई भी सवाल हो तो video के नीचे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों फिर एक नए video में, हमें दीजिए इजाजत, तब तक के लिए गुड बाय।